भोजन स्वास्थ्य का मूलभूत आधार है। भोजन का उद्देश्य केवल क्षुधा, शांति या जीभ की परितृप्ति नहीं है, अपितु भोजन का उद्देश्य है हमारे स्थूल शरीर के पोषण के साथ ही हमारे मानसिक एवं आध्यात्मिक स्वास्थ्य में वृद्धि। हमारा भोजन संतुलित एवं सात्विक होना चाहिए। शुद्ध आहार से ही तत्व शुद्धि संभव है। संतुलित भोजन की कसौटी है कि वह शरीर की शक्ति क्षय का निवारण करने वाला हो, शरीर की वृद्धि करने वाला हो, शरीर को उचित ताप प्रदान करने वाला हो, बल कारक हो, जल्दी से जल्दी पचकर शरीर में लगाने वाला हो, अनुत्तेजक ना हो, अनुत्तेजक हो एवं स्मृति, आयु, वर्ण, ओज, सत्य तथा शोभा को बढ़ाने वाला हो। निसंदेह स्वास्थ्य का प्रमुख आहार संतुलित भोजन है। तथापि इस संदर्भ में कुछ अन्य बातें भी आवश्यक है, जैसे खावें तभी जब भूख लगे, पीवें तभी जब प्यास लगी हो, पूर्ण खाद्यान्न यथा गेहूं, ज्वार, बाजरा उसी रूप में प्रयोग करें या उनके आटे से बनी रोटियों, चपातियों के रूप में। जहाँ तक हो सके जिस ऋतु में जो खाद्य वस्तु उत्पन्न हो उसका प्रयोग उसी ऋतु में करें। कृत्रिम संस्था संसाधनों से सुरक्षित रखे हुए खाद्य पदार्थों के प्रयोग से यथासंभव बचें। अगर ये आपको अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। जय भारत, जय हिंद। नोटिफिकेशन बिल बेल अवश्य दबावें।